Hello everyone, सो कैसे हैं आप सभी? ओवर है, this is Radhika and welcome to beled.in। Guys, यहाँ पर एक वीडियो है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है आप सभी के लिए। ये है बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी jhansi के सभी स्टूडेंट्स के लिए जो अभी यहाँ पर एग्ज़ाम फॉर्म भर रहे हैं अपना। उनको बहुत कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों का ध्यान देना है, क्योंकि अगर आपने ये चीज़ों की गलती कर दी तो आपके पूरे पैसे जाएंगे, जितनी भी आपकी फ़ीस है चार हज़ार समथिंग, वो पूरी फ़ीस जाएगी और आपका फ्यूचर भी यहाँ से ख़राब है। ठीक है, तो इस चीज़ को सीरियसली लें, जो वीडियो में बताया जाए उसको फॉलो करें। ऑप्शनल सब्जेक्ट्स को हमें कैसे चूज़ करना है, मैं B.El.Ed second year, third year, fourth year सभी बच्चों के लिए यहाँ बात करने वाली हूँ। आपको ये गलतियाँ बिल्कुल नहीं करनी है, अदरवाइज़ आपके कोई भी कॉम्बिनेशंस, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन फ्यूचर में नहीं बनेंगे, आप किसी भी एग्ज़ाम में फॉर्म फिल करने लायक भी नहीं बचेंगे। ठीक है, तो इस चीज़ को थोड़ा सा याद रखें। हम आगे बढ़ रहे हैं गाइस, जितने भी लोग चैनल पर नए हैं ज़रूर से Subscribe कर दीजिए। और दूसरी बात यह है कि Telegram Channel पे हम लोग बैक टू बैक यहाँ पर क्वेश्चन पेपर्स की पीडीएफ आपको शेयर कर रहे हैं। फर्स्ट से लेके फोर्थ ईयर सब शेयर हो चुकी है। ऑप्शनल सब्जेक्ट्स के जितने भी क्वेश्चन पेपर्स हैं वो यहाँ पर सेकंड ईयर और थर्ड ईयर के लिए अभी शेयर किए जाएंगे। ठीक है, तो चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक है, और चैनल को ज़रूर से Subscribe करें। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम यहाँ पर सबसे पहले बढ़ जाते हैं, जल्दी से हम बात कर लेते हैं यहाँ पर B.El.Ed जो सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स हैं, और यहाँ पर पूरा पूरा आपको सब्जेक्ट के साथ में बताने वाली हूँ कि आपको यहाँ पर किस तरीके से चीज़ों को चूज़ करना है। देखिए, फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स के लिए तो सारे सब्जेक्ट्स कंपलसरी हैं, तो यहाँ तो कोई ज़रूरत नहीं है हमको। नेक्स्ट हम सेकेंड ईयर पे आते हैं, तो आपके ये जो चार सब्जेक्ट हैं ये कंपलसरी हैं, ये है ऑप्शनल सब्जेक्ट। एक चीज़ का ध्यान रखना है, सेकंड और थर्ड ईयर का ऑप्शनल सब्जेक्ट सेम होता है। अगर आपने अलग-अलग भर दिया कोई काम का नहीं रहेगा। आप फ्यूचर में कोई भी फॉर्म जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन का जहाँ ज़रूरत होती है आप कोई फॉर्म नहीं भर पाएंगे। आपने सेकेंड ईयर में English ली है, Hindi, mathematics, physics, chemistry, bio, history, political science, geography, economics, इन सब में से कोई एक सब्जेक्ट लेना है। जो आपने लिया है वही फॉर्म में भरें। कोई भी अगर आपने दूसरा सब्जेक्ट गलती से भर दिया तो आपका क्वेश्चन पेपर उसी सब्जेक्ट से आएगा, आप कुछ नहीं कर सकते, चेंज नहीं होगा और आपको वही सब्जेक्ट फिर पढ़ना पड़ेगा और फ्यूचर में भी उसी सब्जेक्ट से सब कुछ करना पड़ेगा। तो ये यहाँ पर इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। बढ़ते हैं थर्ड ईयर की तरफ। थर्ड ईयर के भी हम यहाँ पर देख लेते हैं, ये हिंदी में था। ओके, सो थर्ड ईयर में हमने जो बेसिक बात करी वो ये है कि आपके चार सब्जेक्ट यहाँ पर कंपलसरी हैं। अगेन ये यहाँ पर सारे हैं, इनमें से कोई एक चूज़ करना है, वही जो आपने सेकेंड ईयर में लिया है, आप चेंज नहीं कर सकते। अगर आपने सेकेंड ईयर में मैथ्स लिया है तो आप थर्ड ईयर में फिज़िक्स नहीं ले सकते, ये आपका कोई कॉम्बिनेशन नहीं है।
आपने सेकेंड ईयर में जो सब्जेक्ट लिया है थर्ड ईयर में भी आप वही लेंगे। I hope आपको ये चीज़ें बिल्कुल से क्लियर हो रही हैं। फॉर्म में गलती ना करें, गलती करेंगे फॉर्म दोबारा नहीं भर पाएगा, अगर भर भी पाएगा तो आपकी पूरी फ़ीस दोबारा लगेगी। और पहली बात तो गलती ना ही करें क्योंकि फॉर्म चेंज नहीं होता है, ठीक है, और फिर जो आपने भर दिया वही आएगा। I hope ये चीज़ें क्लियर है। अब सबसे ज़्यादा डाउट है फोर्थ ईयर वाले स्टूडेंट्स को, तो उनके लिए हम मैं बात कर लेती हूँ। मैं बात कर रही हूँ Bundelkhand university special. Fourth year के बच्चे ज़रा अच्छे से समझें, गलतियाँ ना करें। करिकुलम स्टडीज़ और जेंडर एंड स्कूलिंग आपका कंपलसरी है, ठीक है, ये आपको एग्ज़ाम देना ही देना है। हमारे बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी में हम लोग ऑप्शनल सब्जेक्ट्स को नहीं प्रेफर कर रहे हैं, हम लोगों ने हमेशा स्पेशल एजुकेशन लिया है, ठीक है। इस चीज़ को मैं आपको यहाँ दिखा देती हूँ। जब आप फॉर्म भरने जाएंगे तो आपको इस तरीके का एक पेज नज़र आएगा। एक मिनट मैं आपको यहाँ दिखाती हूँ। इस तरीके से आपके पास ऑप्शंस आएंगे फोर्थ ईयर वालों के लिए। अब आप एक चीज़ को ध्यान से देख सकते हैं कि ये पेपर वन और पेपर टू ऑलरेडी लॉक है। वो कह रहे हैं कि आपको पेपर थ्री चूज़ करना है। अब आप ये देखिए, paper three, paper three, paper three, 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 यहाँ तक आपका पेपर थ्री है। इसका मतलब क्या है कि आपको इन सब में से कोई एक सब्जेक्ट चूज़ करना है सिर्फ। ये आपके सब लॉक हैं, आप देख सकते हैं ये सब ग्रे हैं, ठीक है। ये इसी साल का, ये 2023-24 का ये स्क्रीनशॉट है जो आप लोग भर रहे हो। अब आपको हम लोगों ने हमेशा से ना पेडागॉजी ऑफ लैंग्वेज लिया, ना मैथमेटिक्स लिया, ना नेचुरल साइंस लिया और ना ही सोशल साइंस लिया, ना कंप्यूटर साइंस लिया। हम लोगों ने सिर्फ स्पेशल एजुकेशन लिया। मेरा भी beled है, मैंने भी स्पेशल से ही किया है। मर्ज़ी है आपकी, आप लोग ले सकते हो अगर आप चाहो तो, लेकिन इसके भी कुछ तरीके हैं, वो भी मैं बता देती हूँ आपको वीडियो में, नीचे दो मिनट लगेगा उसको समझ लीजिए। लेकिन कोशिश ये करनी है कि आपको स्पेशल एजुकेशन लेना है, इससे आपको कोई दिक्कत नहीं है। फ्यूचर में अगर स्पेशल एजुकेशन के लिए कोई वैकेंसी आती है तो आप इस बेसिस पे कह सकते हैं कि यस, हमने एलिमेंट्री में ये सब्जेक्ट पढ़ा है, तो आप वैकेंसी में अगर फुलफिल हो रहे हैं तो अपन भर पाएंगे। इसलिए हम लोगों ने स्पेशल एजुकेशन लिया है। अब बाकी सब्जेक्ट एक मिनट के लिए हम समझ लेते हैं। कंप्यूटर हमको नहीं लेनी है, यहाँ पे समझते हैं। देखिए, लैंग्वेज अगर आप चूज़ करने जा रहे हैं तो सिर्फ उनको ही चूज़ करना है जिन्होंने सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर में या तो हिंदी लिया हो या English लिया हो, that's it. Please इस चीज़ को ध्यान से समझें, वीडियो को सभी के साथ शेयर करना है। आप गलती करेंगे प्रॉब्लम आपके लिए होगी। नेक्स्ट, हम बात कर रहे हैं मैथमेटिक्स की। मैथमेटिक्स सिर्फ वही बच्चा लेगा जिसने सेकेंड और थर्ड ईयर में मैथ्स ऑप्शनल लिया था। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं नेचुरल साइंस की। नेचुरल साइंस वही बच्चा लेगा जिसने सेकेंड और थर्ड ईयर में फिज़िक्स, केमिस्ट्री, बायो लिया हो, ठीक है। और हम सोशल साइंस की बात कर लें तो ये वही बच्चा लेगा जिसने हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, ज्योग्राफी और इकोनॉमिक्स लिया हो। इस चीज़ को समझ लीजिए, दोबारा से वीडियो देख लीजिए, लेकिन गलतियाँ मत करिए। कोशिश करिए कि ये पेडागॉजी के सब्जेक्ट्स ना लें, आप एक भी सब्जेक्ट ना लें। सभी लोग स्पेशल एजुकेशन लेंगे तो फ्यूचर में आपको फ़ायदा मिल सकता है, ठीक है, बिल्कुल आपको बेनिफिट यहाँ पर मिल सकता है। और अगर आप चूज़ करना चाहते हैं तो मैंने आपको ये पैटर्न इधर बगल में बता दिया। आई होप आपको चीज़ें ये चीज़ क्लियर हुई होंगी। स्पेशल आपके लिए यहाँ पर स्क्रीनशॉट्स लगाए गए हैं जिससे कि आप गलती ना करें। नेक्स्ट चैनल से गाइस जुड़े रहें, आपके लिए बैक टू बैक सेशंस आएंगे। नेक्स्ट मैं आपको डिस्कस करूँगी कि आपको एग्ज़ाम कॉपी में जो लॉन्ग और शॉर्ट है वो कैसे लिखने हैं, कितने पेज के लिखने हैं, कैसे आप ऐसा आंसर लिखें कि आपको मैक्सिमम नंबर मिल सके। इन सब चीज़ों का आपको फ़ायदा उठाना है तो चैनल से जुड़ जाएं, सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करें सो दैट आपके जितने भी दोस्त हैं वो ये सब गलती ना करें और आप सभी लोग एक बार में अच्छे से अपना एग्ज़ाम फॉर्म भरें, ठीक है। तो मैंने आपके लिए वीडियो बना दिया, अब आप इसको लाइक करें एंड ज़रूर से शेयर करें। ऑल्सो आपको कोई भी डाउट है कमेंट्स करें हाल, सो दैट आपके जो भी डाउट्स हैं वो क्लियर हो सके, ठीक है। Telegram Channel को ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिए। गाइज मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, all the best and bye bye.